नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं padtal duniya bhar ki. युद्ध और शांति, शांति और युद्ध, इसके बीच फंसा हुआ दिखाई दे रहा है देश यूक्रेन। यूक्रेन में जिस तरह की राजनीति और उसके इर्द गिर्द जिस तरह का माहौल बना हुआ है, लगता है बस अब युद्ध हुआ तब युद्ध हुआ। अमरीकी राष्ट्रपति से लेकर ब्रिटानिया के राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सारे के सारे लोग जिस तरह से स्टेटमेंट दे रहे हैं, और वहीं पर यूक्रेन के जो नेता हैं वह दूसरे ढंग से कह रहे हैं कि अभी हम युद्ध नहीं चाहते, अभी हम NATO में दखल नहीं चाहते। दरअसल इसके पीछे की राजनीति क्या है, इस पर हम बात कर। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, padtal duniya bhar ki. देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया, जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। प्रबीर, जिस तरह से घटनाक्रम चल रहा है, आज 40 मिनट की बातचीत अमेरिकी राष्ट्रपति की हुई है बोरिस जॉनसन से, और उन्होंने कहा है कि अभी डिप्लोमेटिक जो ऑप्शंस हैं वो पूरे खत्म नहीं हुई, यानी कूटनीति से रास्ता निकल सकता है, युद्ध नहीं होगा। 14 फरवरी को हमने देखा कि जर्मनी और यूक्रेन के बीच बातचीत हुई और उन्होंने कहा कि नहीं, अभी हम NATO में जाना नहीं चाहते। यूक्रेन ने बिल्कुल साफ-साफ कहा कि हमारे लिए बाकी चीज़ें ज़्यादा अहम हैं, यह हमारा एजेंडा नहीं है। तो ये डेढ़ दो महीने से तकरीबन जो पूरा घटनाक्रम है कि एक तरफ बताया जाता है कि बस इस दिन इतने बजे युद्ध हो जाएगा, उसके बाद फिर इस तरह की स्थिति पैदा होती है। तो कहानी है क्या, कौन युद्ध चाह रहा है और कौन युद्ध नहीं चाह रहा?
देखिए, युद्ध की बात जो है ये तो सिर्फ america और ब्रितानिया की तरफ से ये आवाज़ उठाई जा रही कि जंग होने वाला है, जंग होने वाला है। तारीख भी घोषित कर रहे थे, इसके बाद हफ्ते में आए, इसके बाद आप कहेंगे कि डीप फ्रीज जब होगा तब टैंक चलने में आसानी रहेगी। अब अगर आपकी वेदर रिपोर्ट्स देखें तो ना कि वहाँ पर बर्फीली ज़मीन बनी है, न बनने वाली है अगले एक दस दिन में भी। तो ये जो बातें हैं ये तो क्या कहते हैं, एक वातावरण तैयार तैयार करने की कोशिश है जिससे वो Russia पर वो दबाव डाल सके। और इसके जो असली खेल america और यूनाइटेड किंगडम का रहा, मैं जो पहले भी कह चुका हूँ कि NATO को कैसे पुनर्स्थापन करे अफगानिस्तान से, जो जंग में जो उनकी क्या कह सकते एक तरफ से हार हुई है, NATO की हार थी, क्योंकि america तो गए थे पर NATO को साथ लेके गए थे, और जब भागे तो NATO को बताया बाद में। तो ये जो स्थिति है NATO में, इसको NATO की अगर फिर उसको पुनर्स्थापना करना है जन जनमानस में, तब उनके लिए एक जंग की आबोहवा पैदा करने की ज़रूरत थी और वही यूक्रेन को केंद्र करके वो करना चाहते थे। Russia ने पहले से ही बार बार कहा है कि हम तो जंग नहीं कर रहे हैं, हम तो कह रहे हैं NATO की जो ईस्टवर्ड मार्च है इस पर एक बंदिश लगनी चाहिए, क्योंकि ये अगर हमारे बॉर्डर पे आप आ जाते हैं तो मिसाइल्स की पाँच मिनट की दूरी रहेगी मॉस्को से, तो ये आप हमारे एकदम घर पे नहीं आ गए, एकदम घर के अंदर आना चाहते हैं, तो ये ये नहीं हो सकता, इस पर रोक होनी चाहिए, इस पर बातचीत करें। तो ये अब जो कहते हैं सेंटर स्टेज में बातचीत आया है कि NATO का ईस्टवर्ड फैलाव जो है कितना दूर तक होगा। अब आखिर में यूक्रेन की ज़ेलेंस्की ने भी कहा है कि ये अभी होने वाला नहीं है कि हम लगता है हम अभी हमारे लाइफ टाइम में ये नहीं होगा। हो सकता है लंबा लक्ष्य है क्योंकि यूक्रेन की उनकी कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने ये डाल दिया, ठीक है ना।
जी।
तो
और जिस तरह से हमें नक्शे में दिखाई दे रहा है, जो पूरी सीमा मिलती हुई है रूस से, जिसको लेकर रूस अपनी चिंता जाहिर कर रहा है, और NATO जिस तरह से ईस्टवर्ड मार्च जो लगातार जिसको रूस चिंता बता रहा है। लेकिन ये बताइए कि ये जो नेताओं के बयान हैं और जो बैठकें हैं, क्योंकि इनको भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है, पिछला डेढ़ दो महीना अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में यूक्रेन के इर्द गिर्द है, और जिस तरह से अमरीकी राष्ट्रपति यूके के राष्ट्रपति से, यूके के प्रधानमंत्री से बातचीत करते हैं।
नहीं नहीं नहीं, कार्टूनों से बातचीत कर रहा है अमेरिका के प्रधानमंत्री, इसको इतना अहमियत मत दीजिए। बोरिस जॉनसन को कार्टून कैरेक्टर ही मानना चाहिए इस इस वक्त जो स्थिति है उनकी। और उनकी तो फॉरेन मिनिस्टर जो है, फॉरेन सेक्रेटरी से कहते हैं, लिज ट्रस, वहाँ जाके वो रूस की जो प्रदेशों हैं उनको भी पहचान नहीं पाएगा कि उस पर भी रूस की सॉवरेंटी हम मानते नहीं है, कह दिया। तो इन इनसे कोई सीरियस बातचीत ना करे, क्योंकि यूके देख लीजिए, मैप देख लीजिए, यूके है कहाँ इसमें? ये तो है यूरोपियन यूनियन की बात, ठीक है ना, जो europe में है, जहाँ से एक्चुअली ब्रितानिया बाहर जा चुके हैं। तो ये तो सिर्फ अब रहा जो जर्मनी है, फ्रांस है, ईस्टर्न यूरोपियन देश है, पोलैंड है, यूक्रेन है, हंगरी है, इनकी बात है। और ये खुद अपना भविष्य निर्भर निर्धारित करेंगे या अमेरिका और ब्रितानिया जो इस पे है ही नहीं वो निर्धारित करेंगे, ये इशू है। तो इसीलिए जब बातचीत की बात करेंगे तो देखिए रूस की प्रेसिडेंट पुतिन से, फॉरेन मिनिस्टर से, जर्मनी के फॉरेन मिनिस्टर, जर्मनी के चांसलर क्या बातचीत, वाइस जो आ, हाँ शोल्स की मुलाकात है, जो उनकी क्या बातचीत हो रही है, मैक्रॉन की पुतिन से बातचीत हुई है, ज़ेलेंस्की से बातचीत हुई है, ये अहमियत रखता है।
जी। आज आज मुलाकात हो रही है उनकी, शोल्स्की की। हम्म।
यही असली कूटनीति है कि जो अमेरिका और रूस के बीच में बातचीत की चल रही थी NATO के लेके, अब जाके फ्रांस और जर्मनी जो मुख्य देश है, इकोनॉमिकली यही सबसे ज़्यादा अहमियत रखते हैं। और रूस की जो कहते हैं कि गैस की बिक्री होती है europe में होती है, तो अगर सैंक्शंस लगता है तो उनकी उनको गैस कौन देगा? तो रूस का तो ठीक है, उनका एक इनकम स्रोत बंद हो जाएगा गैस से जो उनको मिलता है। तो गैस की पाइपलाइंस की अगर आप पिक्चर देखें जो यहाँ है, तो आप देखेंगे कि रूस की नॉर्ड स्ट्रीम वन टू ये मेन सप्लाई करता है। ये चीज़ यूक्रेन के ज़रिए नहीं होता है, पहले सिर्फ यूक्रेन से आता था, इसके बाद नॉर्ड स्ट्रीम वन हुआ, नॉर्ड स्ट्रीम टू हुआ। तो फाइनेंशियल सैंक्शंस की हुमकी जो लगातार प्रेसिडेंट बाइडन दे रहे हैं, यूके दे रहे हैं, तो ये अगर होती है, इस्तेमाल होती है, तब europe को गैस कहाँ से मिलेगी? ये चीज़ अब चाहे चांसलर जर्मनी का
पुतिन से मिले या शो से मुलाकात हो,
था शोल्स की मुलाकात हो, फ्रांस की मैक्रॉन सी हो, इनको सबकी अब ये बातें साफ नज़र आ रही है कि ये जंग अगर यूक्रेन को लेके होता है तो फ्रांस और जर्मनी भी इस पिसेगा और ये europe के लिए अच्छा नहीं होगा। यूरोपियन यूनियन और जो ईस्टर्न यूरोपियन देश है अब NATO के सामने कतार में तो खड़े हो गए, पर अगर जंग सचमुच होता है तो क्या होगा? तो ये चिंता
तो यानी सचमुच जंग कोई अभी नहीं चाह रहा है, जो बयान अभी आ रहे हैं।
ठीक है। मुझे तो लगता था कभी भी जंग होने का गुंजाइश नहीं थी। ये तो america सिर्फ इसको चढ़ा रहा था इस बात को ताकि europe को समेट के अपने पीछे करे, पर ये करते जंग का इतना ज़्यादा फैलाव उन्होंने कर दिया, यूक्रेन से लेकर जर्मनी फ्रांस सबकी घबराहट है, सचमुच गलती से भी जंग अगर शुरू होता है तो क्या होगा। और ये जो लगातार america कहे जा रहा था हम तो मानेंगे ही नहीं, क्योंकि NATO का विस्तार करना रूस रूस उस पर दखलंदाजी नहीं कर सकता, चाहे NATO उसके बॉर्डर पे आए ना आए। तो ये जो है एक क्या कहे रियल पॉलिटिक के हिसाब से बिल्कुल गलत बात है कि क्या क्यूबा में जो मिसाइल जब सोवियत यूनियन में रखा था तो america चीखा नहीं था, तो आप उसके बॉर्डर में मिसाइल रखेंगे और वो कुछ बोलेगा नहीं, उसका कोई हक नहीं है ये कहने के लिए, ये बकवास है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे। यही रूस साबित करना चाहता था। मेरे ख्याल से आप जो कह रही है कि दूसरे फ्रांस जर्मनी की जो इसमें इस वक्त शिरकत हो रही है बातचीत में, इससे एक अलग डायनामिक्स की होने की संभावना है।
जी। इसी बीच संयुक्त राष्ट्र संघ के जो प्रमुख हैं Guterres, उनका जो बयान आया है, उन्होंने कहा,
I am deeply worried by the heightened tensions and increased speculation about a potential military conflict in Europe. The price in human suffering, destruction and damage to European and global security is too high to contemplate. We simply cannot accept even the possibility of such a disastrous confrontation.
I will remain fully engaged in the hours and days to come. My message is clear. There is no alternative to diplomacy.
है कि इस मामले में आग लगाने वाली बयानबाजी से बचा जाना चाहिए। तो उससे ऐसा लगता है कि जो तमाम तर्क सम्मत आवाज़ें उठ रही थी, वह कुछ कुछ संयुक्त राष्ट्र को भी समझ आ रहा है कि आग लगाने वाली बयानबाजियां हैं, क्योंकि युद्ध को देखकर और इतनी सेना भी भेजना, उधर से एक तनाव तो रियल सेंस में पैदा ही हो गया था।
देखिए, तनाव तो पैदा इसीलिए भी हुआ कि उन्होंने कहा कि हमारे दूतावास से लोग चले जाएं, यहाँ से Kyiv से चले जाए, लॉव जो कि एकदम वेस्टर्न पार्ट ऑफ यूक्रेन में है, लोग अमेरिकन जो हैं वहाँ पर सिटीजन जो छोड़ दें यूक्रेन। तो ये बयानबाजी सिर्फ नहीं, ये जो पहलकदमी उन्होंने किया है ये एक दहशत की एक माहौल बनाने में तो मदद कर ही रहा है। इसीलिए सिर्फ यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी
प्रमुख
सॉरी यूनाइटेड नेशंस के प्रमुख सिर्फ नहीं, ज़ेलेंस्की खुद ने कहा है कि ये कह के तो हमारी अर्थनीति को और भी ढहाया दिया जा रहा है, और भी नीचे आ रहा है।
जी, क्योंकि एक बात जो सामने भी आ रही है तमाम तथ्यों से कि जिस समय पूरा युद्ध का माहौल है उस समय यूक्रेन की अर्थव्यवस्था रसातल में है। दुनिया की सबसे खराब अर्थव्यवस्थाओं में उसकी गिनती होती है और भीषण संकट से गुजर रहा है यूक्रेन।
देखिए, यूक्रेन की तो जो संकट है शुरू होता है नाइन्टीज़ के बाद, जब वो अलग होते हैं। इसके बाद से वही एक देश है कि पुराने सोवियत यूनियन के अंदर से जो निकला है जिसकी हालत, ये तो आपका ईस्टर्न europe देखें जो उसकी सोशलिस्ट ब्लॉक में थे, सबसे ख़राब हालत यूक्रेन की सिर्फ नहीं है। उस वक्त उनकी जो आर्थिक स्थिति थी उससे 20 परसेंट उनकी और भी वो घटे हैं, उससे नेगेटिव ग्रोथ हुआ है पिछले 30 साल में।
हाँ, नेगेटिव ग्रोथ रेट चल रही है।
ये तो पहला चीज़ है। दूसरी बात यह है कि हर अगर मात्रा देखें तो यूक्रेन की हालत ख़राब, सिर्फ जो आपने कहा नेगेटिव ग्रोथ, बहुत कम मुल्कों का नेगेटिव ग्रोथ है, इसमें भी नीचे से पांचवा स्थान पे है दुनिया में।
जी।
तो ये तो यूक्रेन की हाल है। तो और किसी मुल्क, एक्स सोवियत यूनियन हो चाहे एक्स ईस्टर्न यूरोपियन जो सोशलिस्ट ब्लॉक में थे, किसी का हाल ये नहीं है जो यूक्रेन का है। और इसका मुख्य वजह यही है कि यहाँ पर जंग की हालात बनी रही, और जंग की हालात इसीलिए बनी रही क्योंकि यहाँ पर ख़ास तौर से यूनाइटेड स्टेट्स चाहता था कि ये हमारे पास आए और रूस की जो इसके इन्फ्लुएंस इसके ऊपर है ये ना रहे। सवाल यह है कि यूक्रेन में 30 से 35 प्रतिशत लोग रूसी नस्ल मानते हैं अपने आप का, और रूसी भाषा कहने वाले लोग जो है, जो फर्स्ट लैंग्वेज रू, रूसी कहेंगे, उनका प्रतिशत करीब 50 परसेंट है। तो ये देखते हुए एक मल्टीनेशनल कैरेक्टर स्टेट की होनी चाहिए, जैसे हिंदुस्तान भी है, बहुत भाषाभाषी लोगों की है, उसको अगर एक भाषा एक नस्ल कहना चाहेंगे वो चलेगा नहीं। तो यूक्रेन भी उसी स्थिति में है, पर america वो नहीं चाहता कि रूस की इन्फ्लुएंस वहाँ रहे और NATO के विस्तार वहाँ हो। इसीलिए जो जिन्होंने जो पॉलिसीज चलाई है उससे अब जो है क्राइसिस उनके सामने है, यूक्रेन के सामने है। जो आपने कहा आर्थिक स्थिति देखिए, अगर लोग भाग रहे हैं देश से,
माइग्रेशन एक बहुत बड़ा मुद्दा है और क्रिमिनल माइग्रेशन भी बहुत बड़ा मुद्दा है।
बहुत बहुत दिन से वो उनका नेट एक्सपोर्ट है क्रिमिनल्स, ठीक है ना, और उसके फूड ग्रेन्स भी, वीट वगैरह, इसकी भी रफ्तार एक्सपोर्ट है। पर इस पे जो भी यूक्रेन की इस वक्त स्थिति है वो और भी ख़राब हो रहा है जंग के आबोहवा से। अगर तीन महीने से डंका बजाई जा रही जा रही है जंग की, अब देख ही सकते हैं तब उनका क्या हाल होगा। वहाँ पर इस वक्त तो हवाई जहाज़ आने में भी उसकी इंश्योरेंस इतनी बढ़ गई है कि हवाई जहाज़ें जाना वहाँ बंद कर रही है, एयरलाइंस वहाँ से विड्रॉ कर रही है। तो ये हालत देखते हुए उनकी जो मुद्रा की कीमत है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रिवनिया की, वो भी नीचे आ रही है। यही देखते ज़ेलेंस्की कह रहा है ये हमारे हित में नहीं है, इस जंग की आबोहवा चले, और इसीलिए वो अब अपील कर रहे हैं शांति की, बातचीत की। और लग रहा है, मुझे तो लग रहा है जंग कभी होने वाला नहीं था। रूस चाहता था कि इस दिशा में बातचीत हो, डायरेक्टली यूक्रेन से बातचीत हो रहा है, और उसके साथ साथ फ्रांस, जर्मनी, यूक्रेन, रूस, चारों मुल्क मिलके चार पाँच दिन पहले उन्होंने बातचीत की है और वो बातचीत से कुछ हल नहीं निकला, पर भविष्य के बारे में वो कह रहे हैं कि हमारी बातचीत जारी रहेगी। ये मूलतः इसको लेके है डॉनबास रीजन की जो रूसी स्पीकिंग है, रूसी नस्ल है, जो उसका क्या ऑटोनॉमी होगा यूक्रेन के अंदर, ये बहस की बात है। मिन्स्क एग्रीमेंट 2015 में इसी को लेके था और वो कारगर नहीं की गया है, तो उसको लेके आगे चलेगी तो शायद यूक्रेन का हल निकल सकता है। NATO का डंका बजा के और जंग का डंका बजा के इसका हल नहीं निकलेगा।
जी, तो शुक्रिया प्रबीर। इस पे हम निगाह बनाए रखेंगे क्योंकि लगता है जिस तरह से खबरें आ रही हैं निगाह बनाए रखनी होगी। एक बात बहुत साफ लगती है कि america जो अफगानिस्तान में अपनी लड़ाई हारा, वैसा ही कुछ 2022 में भी हो रहा है कि वह चाहता तो है कि युद्ध बने, युद्धोन्माद पैदा हो, लेकिन जिस तरह से NATO वहां विफल रहा अफगानिस्तान में, वैसा लगता है कि उसके खिलाफ भी आवाजें तेज हो रही हैं। शुक्रिया।